फिर एक दिन अब उनके मोहल्ले में ऐश्वर्या आई। ये डायलॉग सुना है ना, ऐसा ही कुछ आज के वीडियो में होने वाला है, क्योंकि अपन के मोहल्ले में यानी कि अपन के स्टूडियो में बहुत सारे गैजेट्स आते रहते हैं, जाते रहते हैं, हम खरीदते हैं, ऐसा नहीं कि स्पॉन्सर्ड प्रोडक्ट्स लेते हैं। आज मैं दिखाने वाला हूँ बहुत सारे ऐसे गैजेट्स जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी के बेस्ट गैजेट्स मुझे लगे हैं पर्सनल यूज़ करते हुए। स्टार्ट करेंगे टीवी बॉक्स से। आपको याद होगा H ninety six Max X three का भी मैंने रिव्यू किया था, लेकिन A ninety five X three का जब मैंने रिव्यू किया था तो मैंने बहुत लोगों को ये कहा था, कमेंट्स में रिप्लाई दिए थे कि one of the best T V box है। इनफैक्ट जब मैंने एक मीकुल वाले टीवी बॉक्स का जब रिव्यू किया था सेम सिमिलर प्रोसेसर के साथ में, तो मैंने ये कहा था कि जब आप एक प्योर एंड्रॉइड टीवी बॉक्स लेते हैं तो आपको वहाँ पे लिमिटेशंस मिलती हैं, क्योंकि जो टीवी के लिए एंड्रॉयड होता है उसमें आपको सिर्फ टीवी वाली ऐप्स ही चलाने को मिलती हैं, यानी कि ऑप्टिमाइजेशन जो होता है वो सिर्फ टीवी के लिए होता है। A ninety five X three एक इकलौता ऐसा टीवी बॉक्स है जो कि एक ऑलराउंडर है। अब जब लॉकडाउन हुआ था ना तो बहुत सारे लोगों को जब जूम मीटिंग करनी थी, वेब कैम अटैच करना था, इस तरह का टीवी बॉक्स बेस्ट रिकमेंडेड था। आज की डेट में भी अगर नॉर्मल टीवी यूज़ कर रहे हो या स्मार्ट टीवी है ऑलरेडी आपके पास में और स्लो हो चुका है, उसको और ज़्यादा स्मार्ट करना चाहते हो, फास्ट करना चाहते हो, टीवी बॉक्स के लिए सोच रहे हो, मत मत सोचो मत सोचो, this is one of the best T V box A ninety five X three. और अब तो बैंगुड ने भी इंडिया में शिपिंग स्टार्ट कर दी है, लेकिन वहाँ पे भी कुछ लिमिटेशंस हैं, वो पचास डॉलर से नीचे का ऑर्डर नहीं ले रहे हैं। तो मैं सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दूंगा, कुछ अमेजोन से मिलेंगे, कुछ बैंगुड से, लिंक मैं दे दूंगा, चेकआउट जरूर कर सकते हैं। फिर अब उनके मोहल्ले में ना एक projector आया था जो था कि ई गेट का के नाइन। इसके बारे में मैं बाद में बात करूंगा क्योंकि और भी प्रोजेक्टर्स हैं दिखाने के लिए। उससे पहले आप लोगों के लिए एक छोटा सा कार्यक्रम, इसको देख लीजिए। B R Tech Films amazing tech videos देखने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए। अब ये वीडियो बना रहा हूँ दिवाली के आसपास, यानी कि दिवाली अभी आने वाली है। हो सकता है ये वीडियो आप दो महीना तीन महीने बाद भी देखें, बहुत सारे ऐसे व्यूवर्स होते हैं जो बाद में देखते हैं, पर कोई बात नहीं। डेकोरेशन लाइट्स, ये motion sensor लाइट काफ़ी कमाल की है, इसमें आर जी बी इफेक्ट्स मिल जाते हैं, वाइट लाइट है। बैटरी बैकअप की बात करूँ तो यहाँ पे मिल जाता है हमको आठ घंटे का बढ़िया से बैटरी बैकअप, और ये पर्सनली टेस्टेड है, एक साल से यूज़ कर रहा हूँ। और ये वीडियो भी वैसे भी दो हज़ार बीस के बेस्ट गैजेट्स के ऊपर बना रहा हूँ, तो one of the best gadget है अगर इस तरह की, और ये बैटरी से चलता है। अगर इस तरह की स्ट्रिंग लाइट लेने का सोच रहे हैं, आजकल इस तरह की स्ट्रिंग लाइट जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुकी है, दो सौ रुपये में आती है, कॉपर बिल्ड होती है, एक मीटर तक की इसकी वायर लेंथ होती है, और इसमें तीन तरह से आप लाइट को जो है चेंज कर सकते हैं, यानी कि एक ट्यूनर लगा हुआ है, लाइट ब्लिंक करती है, जैसे अभी मैंने इसे स्टॉप कर दिया है। और फिलहाल में मैंने ना एक नई चीज़ देखी थी, लेकिन वो अमेज़न पर अवेलेबल नहीं है, उसको मैंने ऑफलाइन ख़रीदा था मात्र चालीस रुपये में। ये कैंडल वाला पेन काफ़ी कमाल का लगा था और एज अ प्रॉप यूज़ करने के लिए काफ़ी ज़्यादा काम आएगा मेरे वीडियोस में। तो चलिए ये छोटी सी चीज़ मेरे को आपके साथ शेयर करनी थी, मैंने कर दी है। अभी चलते हैं हम टू थाउजेंड ट्वेंटी के बेस्ट गैजेट्स जिसकी बात हो रही है आज इस वीडियो में, तो दिखाता हूँ मेरे को और क्या क्या पसंद आया दो हज़ार बीस में। कुछ दिनों पहले मैंने इसका रिव्यू किया था eight in one screwdriver का, काफ़ी कमाल का चल रहा है, अभी तक काम कर रहा है। जिन लोगों ने इस वीडियो पर सवाल किया था तो उन्हें यही कहूँगा कि नॉर्मल वर्क के लिए अच्छा है, हैवी वर्क के लिए तो मैंने वैसे भी वीडियो में कहा था इसको नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका बेनिफिट यह है कि इसमें एक एल ई डी टॉर्च है, तो अंधेरे में जब छोटे मोटे स्क्रूज टाइट या लूज़ कर रहे होते हैं ना, तो ये बहुत ज़्यादा काम आएगा। दो सौ रुपये के प्राइस के अंदर ये एक बहुत बढ़िया गैजेट है।
अगर मैं इस साल के बेस्ट ब्लूटूथ स्पीकर की बात करूँ ना, तो Agaro reloaded से अच्छा मुझे कुछ भी नहीं लगा। ढाई से तीन हज़ार रुपये की प्राइस में ज़रूर आता है, महंगा लगता है फर्स्ट टाइम में कि भाई ब्लूटूथ स्पीकर के लिए ढाई से तीन हज़ार रुपये दे रहे हैं, लेकिन अगर एक बार इसे खरीद लोगे ना, वाटर रेजिस्टेंट है, एक बार इसे खरीद लोगे, इसकी साउंड चलाओगे ना, और ब्लूटूथ स्पीकर की साउंड तो दबा देगा ये। इतनी बढ़िया साउंड है, इतना बढ़िया बेस है, मतलब बिल्ड क्वालिटी में भी ऑसम है, साउंड के मामले में भी ऑसम है, ऑक्स इनपुट भी है इसमें, ब्लूटूथ पे काम करता है और इसका बैटरी बैकअप अच्छा खासा छः से सात घंटे चलता है। एक सैंपल सुनाता हूँ इसके ऑडियो का, साइड में पैसिव रेडिएटर्स लगे हैं, बेस बड़ा कमाल का है इसका। एक छोटा सा सैंपल इसका सुन लीजिए। अब इस साल का एक और बेस्ट गैजेट, अब बेस्ट तो मैं इसे कहूँगा ही क्योंकि ये एक ज़रूरत बनती जा रही है। इस समय पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो चुका है और सबको पता है दिवाली के टाइम पे जब परेली जलती है और सबको पता है कि कितना ज़्यादा पोल्यूशन होता है, खास करके दिल्ली में, तो दिल्ली वालों के लिए तो ये बेस्ट प्रोडक्ट है। ये है एक एयर प्यूरीफायर। इसमें तीन स्पीड की फ़ैन सेटिंग है और पर्सनली जब से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ ना, मुझे नहीं लगा था कि शायद ये इतना इफेक्टिव होगा, क्योंकि बीच में मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई थी और जब मेरी तबीयत ख़राब हुई थी तो मुझे डॉक्टर ने रिकमेंड किया था कि एयर प्यूरीफायर अपने रूम में लगा लीजिए। मैं ज़्यादातर समय जो है स्टूडियो में ही रहता हूँ, तो स्टूडियो मैंने इसी को लगाया क्योंकि मैंने इसका रिव्यू किया था। अब रिव्यू करने के बाद में मैंने ऐसे कुछ ऐसा सच फ़र्क आपको आंखों से नज़र नहीं आएगा कि एयर, क्योंकि हवा जो है उसको आंखों से आप नहीं देख सकते, लेकिन जो इसका परफॉर्मेंस है बढ़िया। वो मुझे कैसे पता चला? वो मुझे पता चला इसके फ़िल्टर से। जब मैंने इसका फ़िल्टर निकाल के देखा तो मुझे पता चला कि इतना साफ स्टूडियो होने के बाद भी कितनी डस्ट हमारे स्टूडियो में होती है जो कि इसका फ़िल्टर कैच कर लेता है और वो डस्ट फ़िल्टर में ही रह जाती है और हमको मिलती है फ्रेश एयर। तो ये गैजेट अ मस्ट have है। Best buy link in description. हमें चाइना का माल नहीं चाहिए, हमें हिंदुस्तान का माल चाहिए। तो मैंने एक make in India product finally ढूंढ ही लिया था अमेजोन पे, जो पूरा मेक इन इंडिया था। ऐसा नहीं कि चाइना से आया, रीब्रांड हुआ और मेक इन इंडिया का टैग लगाया और बेच दिया। यह है एक मल्टी सॉकेट प्लग, दुनिया भर के प्लग्स जो है आप किसी भी कंट्री में चले जा सकते हैं, हर कंट्री का प्लग को है सपोर्ट करता है। एक बढ़िया गैजेट है, यूजफुल गैजेट है। स्टार्टिंग में A ninety five X three T V box दिखाया था ना, ये उसका कॉम्पिटिटर है, लेकिन वो बेस्ट है, इसीलिए इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँगा। मैंने वीडियोस बहुत तरह के बनाए, डी I Y projects भी दिखाए, मैंने इस तरह का projector भी खोल के दिखाया कि projector किस तरह से काम करता है, projector के अंदर क्या क्या पार्ट्स होते हैं। इस तरह के वीडियो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद की है। अब जब इस तरह के वीडियो आपने पसंद किए तो मैंने और भी प्रोजेक्टर्स पे इन्वेस्ट किया, प्रोजेक्टर्स खरीदे, रिव्यूज़ किए। कुछ प्रोजेक्टर्स खरीदने के बाद ऐसे लगे कि रिव्यू नहीं करना था, उनके रिव्यू मैंने कभी नहीं किया और ये बात मैं कई बार और वीडियोस में भी बोल चुका हूँ। projector स्क्रीन की बात आई तो मैंने आपको मैनुअली दिखाया था कि किस तरह से घर पर आप projector स्क्रीन बना सकते हैं बहुत ही कम खर्चे में, पेपर यूज़ करके। उसका एक सैंपल यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ जो है एक पी वी सी वाला जो एक प्लेन पेपर है उसको सामने रखा हुआ है, जिसमें दो तरह की साइड है, एक ग्लॉसी साइड है और एक मैट वाली फिनिश है।
तो मैंने इस तरह का भी वीडियो बनाया था। तो ऐसा ही नहीं कि मैं सिर्फ गैजेट्स दिखाता हूँ, मैं डी I Y वाले काम भी बहुत सारे करता हूँ जहाँ पे बढ़िया बढ़िया चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं, कुछ इस तरह के सैम्पल्स देखने को मिल जाते हैं। projector के वीडियो बनाए तो projector स्क्रीन के ऊपर भी मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए। इनफैक्ट मेरे रिसेंट वीडियो में जाके देखोगे तो मैंने दीवार पर ग्रे पेंट किया था और मैंने वहाँ पर आपको projector का सैम्पल दिखाया था। तो ये उन्हीं वीडियोज़ में से एक वीडियो है जहाँ पर मैंने बिल्कुल सस्ते में, मतलब ये समझ लीजिए पैसा ना के बराबर लगाना है अगर आपको projector स्क्रीन बनानी है, और आप फ़र्क यहाँ पर देख सकते हैं। इसको हटाया तो लाइफ ख़तरनाक हो गई थी, यानी कि यहाँ पे कुछ था ही नहीं, मज़ा ही नहीं था। और जैसे ही मैंने इसको वापस लगाया तो दुनिया ही रंगीन हो गई। तो इस तरह की projector स्क्रीन घर पे कैसे डी I Y कर सकते हैं, इस तरह के वीडियोस भी मेरे चैनल पे लगातार आते रहते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट गैजेट की ओर। आज की महंगाई की डेट में अगर आप पाँच सौ रुपये का एक ब्लूटूथ स्पीकर खरीदोगे तो आप कभी भी ये नहीं सोचोगे कि उसकी लुक प्रीमियम मिलेगी, लेकिन ये ऐसा इकलौता ब्लूटूथ स्पीकर चार सौ से पाँच सौ रुपये में आता है जिसकी लुक तो प्रीमियम है ही, सिंगल स्पीकर होने के बाद भी इसकी जो साउंड आउटपुट है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। इसका एक सैंपल और सुनाता हूँ आपको, मज़ा ज़रूर आएगा। सुना ना सैंपल, सैंपल कितना ज़बरदस्त था। अरे मैं ये बोल रहा हूँ कि वो जो Agaro वाला रीलोडेड मैंने दिखाया था वो तो खैर है ही नंबर वन मेरे हिसाब से दो हज़ार बीस में जो मैंने गैजेट रिव्यू किए हैं उनके हिसाब से ब्लूटूथ स्पीकर में बहुत सारे लेके आया, वो तो है ही नंबर वन। लेकिन जिनका बजट नहीं है ढाई से तीन हज़ार रुपये का, चार पाँच सौ रुपये में एक बढ़िया ब्लूटूथ स्पीकर लेना चाहते हो ना, इसको ज़रूर कंसिडर करना। Best Buy लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में सारे दे दूंगा, जितने भी प्रोडक्ट्स हैं मैक्सिमम अमेजोन से मिलेंगे और इक्का दुक्का बैंगुड के भी हैं जो आप Banggood पे अभी क्योंकि शिपिंग स्टार्ट हो चुकी है तो ट्राई कर सकते हैं। ये अमेजोन पे अवेलेबल है, Best Buy लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट गैजेट क्या है हमारा, ये जेबियन का पाँच सौ रुपये में आने वाला कूलर या कूल पैड बोल सकते हैं। पंद्रह इंच के लैपटॉप को सपोर्ट करता है और यहाँ पे हमें पूरा नीचे जो है मेटल का मैश मिलता है। इसको पर्सनली मैं यूज़ कर रहा हूँ, इस वीडियो को बनाते वक्त भी ये मेरे लैपटॉप के साथ में अटैच्ड है। काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। पाँच सौ रुपये की प्राइस रेंज के अंदर लैपटॉप कूलर लेने का सोच रहे हो तो इसको ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। अच्छा, ये वाला गैजेट ने मुझे पर्सनली बहुत कमाल का लगा क्योंकि एक तो ये मेगाफोन है, अनाउंसमेंट वगैरह काम आ सकता है अगर आप कोई पब्लिक मीटिंग कर रहे हैं वहाँ पे बहुत बढ़िया है। ऑफिस में अगर आप कोई मीटिंग कर रहे हैं, कोई अनाउंसमेंट कर रहे हैं, स्कूल्स के लिए बहुत अच्छा है। स्कूल्स में इस तरह के मेगाफोन्स बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। सिक्स इन वन है, इसमें रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, प्लेबैक कर सकते हैं। प्लस इसमें एक बेनिफिट मुझे ये अच्छा लगा था कि इसमें ब्लूटूथ स्पीकर भी है। प्राइस इसका थोड़ा सा सात आठ सौ रुपये के आसपास है, लेकिन उसको ये जस्टिफाई करता है। इसकी साउंड सैंपल खैर बेस तो नहीं मिलेगा क्योंकि ये मेगाफोन है, लेकिन एक साउंड सैंपल सुना ही देता हूँ आपको ताकि आपको तसल्ली हो जाए।
ਵੇ ਚੀਰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਐ ਉੱਤੋਂ ਠੰਡ ਕਾਲਜੇ ਐਵੇਂ ਤਾਂ ਨੀ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਪੈਗ ਵੱਜਦੇ ਨੀ ਕਾਲੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਚ।
तो ब्लूटूथ स्पीकर वाली एक्सपेक्टेशन मत रखना इससे, मेगाफोन है, मेगाफोन का काम करेगा, लेकिन ब्लूटूथ इसमें एक एडेड पॉइंट है, तो ये इसीलिए मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। और उससे ये फ़ायदा होता है कि अगर आपके मोबाइल में कोई रिकॉर्डिंग है तो ब्लूटूथ से कनेक्ट करके उस रिकॉर्डिंग को आप एज अ अनाउंसमेंट भी प्ले कर सकते हैं। ये गैजेट छः सात सौ रुपये आठ सौ रुपये के आसपास आता है और बहुत ही बढ़िया गैजेट है। अगर आपके लिए ये काम का है तो ही आप इसे खरीदिए। अगर आप मेगाफोन लेने का सोच रहे हैं इसको आप कंसिडर कर सकते हैं। अब उसके बाद में मैंने यहाँ पे वन प्लस की पावर बैंक की अनबॉक्सिंग करी थी। अनबॉक्सिंग करने के बाद में मैंने पूरा रिव्यू किया था, सत्रह मिनट का वीडियो बना था, जहाँ पे मैंने वूक चार्जर की भी टेस्टिंग करी थी, साथ में पावर बैंक की भी टेस्टिंग की थी, चार्जिंग टेस्ट करके दिखाया था ये पावर बैंक अभी कैसी परफॉर्म कर रही है। मैं इसको डेली यूज़ कर रहा हूँ सिर्फ इसीलिए कि ये कैसी परफॉर्म कर रही है। जब कंपनी भाई वारंटी देती है तो चेक क्यों ना किया जाए। तो मैं इसको चार्ज करता हूँ रोज़, उसके बाद में मैं इससे अपने फ़ोन को चार्ज करता हूँ और मुझे बढ़िया यहाँ पे एटीन what की फास्ट चार्जिंग मिलती है। वन प्लस की पावर बैंक लेने का सोच रहे हो ना, इसका रिव्यू मेरे चैनल पे है सत्रह मिनट का, एक बार पूरा ज़रूर देख लेना। वायरलेस ईयरफोन तो मतलब अपनी जगह वायरलेस ईयरफोन आप यूज़ करते हो, ब्लूटूथ वाले सही है, लेकिन वायर्ड ईयरफोन अगर लेने हो स्टूडियो के लिए, मॉनिटरिंग करने के लिए, और बजट है बिल्कुल मतलब कम, एकदम से हज़ार दो हज़ार का बजट, वन ऑडियो की तरफ से आता है ये वाला स्टूडियो हेडफोन। ज़बरदस्त है भाई, ज़बरदस्त। सैम्पल सुनो एक छोटा सा। अब आप बोलोगे कुछ भी हेडफोन की सैंपल सुनाओगे तो हमको कैसे समझ में आएगा। कुछ मत करना, अमेज़न पे जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इस पे जाना, इस प्रोडक्ट पे, उसके रिव्यूज़ पढ़ना, कस्टमर्स के रिव्यू पढ़ना, समझ में आ जाएगा। मैं इसी को यूज़ करता हूँ अपनी आवाज़ को मॉनिटर करने के लिए जब मैं लाइव रिकॉर्डिंग करता हूँ, जब मैं वॉइस ओवर्स करता हूँ। और इसका जो बेस है ना, बस एक अलग ही दुनिया में ले जाएगा ये आपको। वायर्ड हेडफोन्स है, कमाल का है, दो पॉइंट्स हैं इसमें, दो केबल लगा सकते हो, एकदम ज़बरदस्त है। इसका रिव्यू मेरे चैनल पे है, रिव्यू पूरा ज़रूर देखना। अगर वायर्ड हेडफोन लेने का सोच रहे हो ना, ये एक बढ़िया चॉइस है, बढ़िया क्या बेस्ट है। projector की बहुत डिमांड है मेरे चैनल पे, और मैंने ये वाला projector दिखाया था, पॉकेट projector. पॉकेट projector बहुत कम दाम पे, साढ़े तीन हज़ार रुपये में। मतलब कभी कभी एंटरटेनमेंट के लिए ना सत्तर अस्सी इंच की स्क्रीन बनाना है और वीकेंड पे घर में मूवी देखनी है ना दीवार पे, काफ़ी काम आ सकता है। रिव्यू चेक करना लेने से पहले। आगे बढ़ते हैं। मैंने ना अभी रिसेंटली जो है स्मार्टफोन्स की भी थोड़ी सी अनबॉक्सिंग और रिव्यूज़ करना शुरू किया है, और ये ओप्पो का ए फिफ्टी थ्री है जिसका मैंने अभी इनिशियल फर्स्ट इंप्रेशन वाला वीडियो डाला था। तो प्लीज़ यार ऐसे वीडियोज़ को भी सपोर्ट कीजिए ताकि आपके लिए बढ़िया स्मार्टफोन्स की अनबॉक्सिंग लाता रहूँ। तो आप लोगों के सपोर्ट से ये चैनल जो है ग्रो होगा, और आप लोगों को सपोर्ट करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट जरूर करना है कि आज का वीडियो कैसा लगा। ये स्पीकर का रिव्यू मैंने किया था, स्पीकर मुझे इतना पसंद नहीं आया था, लेकिन फिर भी मैं इस वीडियो में इसको इंक्लूड कर रहा हूँ जब मैं बात कर रहा हूँ दो हज़ार बीस के बेस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स की, बेस्ट गैजेट्स की।
डेढ़ सौ रुपये इसकी प्राइस थी, अभी बढ़ गई है। डेढ़ सौ रुपये में मिलता है ना, ले लेना। मोबाइल के स्पीकर से तो जो इसकी साउंड है वो लाउड ही मिलने वाली है। आगे एक और चीज़ मैं बताता हूँ। अब मैं डी I Y की बात कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे एंड्रॉयड टीवी बॉक्स, ये दूसरा एंड्रॉयड टीवी बॉक्स है। हालांकि मैं भी आपको जो A ninety five X three के बारे में बताया वो one of the best T V box है। एक छोटी सी स्क्रीन जो कार के रियर कैमरा में लगती है। इस तरह के डी I Y projects की वीडियोज़ भी मैं चैनल पर डाल चुका हूँ कि किस तरह से आप अपना मिनी मिनी टीवी बना सकते हैं, मिनी एंड्रॉयड टीवी। तो इस तरह की वीडियोज़ को भी आप लोग सपोर्ट करते हैं, मुझे अच्छा लगता है। तो जो भी मैं नए गैजेट्स की वीडियो लाता हूँ उनको सपोर्ट ज़रूर कीजिए करना, मतलब यार प्लीज़। और projector के दीवाने बहुत हैं मेरे चैनल पे, तो एक projector ऐसा है कि बस उसका मैं दीवाना हूँ, वो वाला projector आपको एक बार दिखाता हूँ। तो ऐसा है ना, मैं अलग अलग projector के रिव्यूज़ कर चुका हूँ, बहुत सारे projector के रिव्यूज़ करे हैं, लेकिन जब मैंने ये टी एट वाला projector चलाया था ना, हालांकि ऑन एम एटीन पे मेरा हाथ नहीं लग पाया, मैंने उसको ऑर्डर किया था, कैंसिल करना पड़ा लॉकडाउन की वजह से। ऑन एम एटीन का बहुत ज़्यादा डिमांड थी, तो मैं ये तो नहीं कह सकता कि ये उससे बेटर है या नहीं, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि जितने भी projector मैंने आज तक यूज़ किए हैं ना, ये उसमें से one of the best projector है। ये है T eight projector Topresis company का। फिलहाल में इसको तो आप नहीं खरीद पाओगे क्योंकि बैंगोड अभी सिर्फ पचास डॉलर से नीचे का ऑर्डर ले रहा है, और ये तकरीबन आता है सात आठ मैं सात आठ हज़ार से शायद इसकी स्टार्टिंग है, मुझे भी याद नहीं। अभी रेट बढ़ चुका है क्योंकि गवर्नमेंट ने जी एस टी बढ़ा दिया है, अट्ठारह परसेंट जी एस टी कर दिया है। तो अब बैंगलोर से आप कुछ खरीदोगे तो शायद वहाँ पे भी आपको सौ दो सौ रुपये हर चीज़ पे प्राइस जो है ज़्यादा ही मिलने वाला है। तो ये one of the best projector मुझे लगा है टी एट projector. इसमें टच पैनल मिलता है ऊपर की तरफ। एक बार इसकी थोड़ी सी पिक्चर क्वालिटी आपको दिखाता हूँ, आप खुद अंदाज़ा लगा सकेंगे, लेकिन अंदाज़ा आप वीडियो के थ्रू कभी भी नहीं लगा सकते, इस चीज़ का भी ध्यान रखिए। आप अगर बिलीव करते हैं मेरे ऊपर, आप बिलीव करते हैं किसी भी रिव्यूअर के ऊपर और आप उस चीज़ को ख़रीदते हैं, तो आपको पता है कि ज़्यादातर आपको समझ में आ जाती है चीज़ कैसी है। तो मैं यहाँ पे यही कहूँगा कि यार अगर projector में लेना है ना, ये वाला projector बहुत बढ़िया projector है, फुल एच डी projector है। इसमें जो कीस्टोन है वो रिमोट से ही एडजस्ट होता है, इसमें जो है वो नॉब नहीं दे रखा है कि हिलाओ और उसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल सेट कर लो। कीस्टोन रिमोट से ही आपको सेट करना पड़ेगा, कुछ हॉरिजॉन्टल सेट करना है या वर्टिकल, तो कॉर्नर थोड़े से ब्लर हो ही जाते हैं। और ये कॉर्नर ब्लर का चक्कर ना महंगे महंगे projector में भी देखने को मिल जाता है। लेकिन बात यह आती है कि अभी तक जितने भी projector का रिव्यू किया है तो ये सब में बेस्ट है, क्योंकि ये एक फुल एच डी projector है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो इसका स्पेसिफिकेशंस में मेंशन जो है वो काफ़ी कम है, लेकिन जो मुझे रियल टाइम में इसका जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो, मतलब आंखों से देखने में जो फ़र्क आता है ना, वो समझ में आ जाता है कि और भी प्रोजेक्टर्स के मैंने रिव्यू करे हैं तो ये मुझे वन ऑफ the best लगा। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक ज़रूर दे दूंगा, आप चेकआउट कर सकते हैं, जल्द ही शायद ये अवेलेबल हो जाएगा, खरीदना चाहो तो खरीद लेना। अभी बढ़ता हूँ नेक्स्ट गैजेट, और दो हज़ार बीस में मुझे क्या पसंद आया है कुछ खास, आगे बढ़ते हैं। ये BlitzWolf की स्मार्ट वॉच प्राइस के हिसाब से ना, मतलब प्राइस क्या बोलूँ उसका, ढाई से तीन हज़ार रुपये की ये स्मार्ट वॉच, और जो प्रीमियम लुक ये देती है। और ये अगर मैं स्मार्ट वॉच की बात करूँ, जितनी भी स्मार्ट वॉच का मैंने रिव्यूज़ किए ना, ये सबसे ज़्यादा व्यूज़ इसी के ऊपर हैं और इसके रिव्यू और भी लोगों ने करे हैं और मैंने देखा इसकी बहुत डिमांड है और ये हॉट सेलिंग प्रोडक्ट था बैंगुड के ऊपर। ये जो BlitzWolf की वॉच है मैंने किसी को गिफ्ट कर दी थी और गिफ्ट करने के बाद में आज मैंने उनका जब रिस्पॉन्स पूछा ना तो उन्होंने मुझे यही कहा था कि भाई मैं अमेज़ फिट की वॉच यूज़ करता था, अमेज़ फिट मैं भी यूज़ करता हूँ, तो अमेज़ फिट की वॉच वो यूज़ करते थे और उनको ये बहुत बढ़िया लगी अमेज़ फिट के बाद में, क्योंकि अमेज़ फिट की वॉच उनकी ख़राब हो चुकी थी। उसके बाद में ये वॉच उनको बहुत अच्छी लगी क्योंकि लाइट वेट है और इसमें बहुत सारे जो है फंक्शंस और फीचर्स उनको देखने को मिल गए थे। बैटरी बैकअप भी अच्छा मिला उनको, तो एक्सपेक्टेशन जो दो ढाई ढाई तीन हज़ार रुपये की स्मार्ट वॉच से होते हैं ना, उस पर ये खरी उतरी थी, इसीलिए मैंने इसको इस वीडियो में इंक्लूड कर लिया है। एक वीडियो कल आपने मेरे चैनल पर देखी होगी साउंड बार की। एक ये साउंड बार है BlitzWolf का जो बहुत ज़बरदस्त आज भी चल रहा है। इसमें एफ एम भी है, ब्लूटूथ भी है और ये बैटरी पे काम करता है। मेरे चैनल पे ना एक ये वाली वीडियो आपको मिलेगी, mobile three D hologram, plastic से बनाया था मैंने इसको। मतलब इसमें आपको कोई पैसा खर्चने की ज़रूरत नहीं है, आप इस पर थ्री डी हॉलोग्राम ये घर पे बना सकते हो और इसको मोबाइल पे कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो थ्री डी इमेजेस या थ्री डी वीडियोज़ देखने के लिए। ये वाला वीडियो मेरे चैनल पर है, वीडियो ज़रूर देखना ये वाला। दस से बारह हज़ार रुपये में वैक्यूम क्लीनर इतनी सारी अटैचमेंट के साथ में आता है और वैक्यूम क्लीनर जो है बिजली से काम करता है, लेकिन ये वाला वैक्यूम क्लीनर करता है बैटरी पे काम। रोज़ यूज़ करता हूँ इसको स्टूडियो में, अभी भी स्टूडियो की सफाई इसी से होती है। सफाई का मतलब सिर्फ सफाई होती है, पोचे का काम वैक्यूम क्लीनर कभी नहीं कर सकता, तो सिर्फ सफाई होती है, पोचा अलग से लगता है। तो वैक्यूम क्लीनर का काम है एक एक टुकड़ा मिट्टी का, डस्ट पार्टिकल सबको खींच ले, सक्शन पावर अच्छी होनी चाहिए। हालांकि जो वायर्ड वाले होते हैं उनकी सक्शन पावर ज़्यादा होती है, बैटरी वालों में उतनी सक्शन पावर नहीं होती, लेकिन इसको मैं डेली यूज़ करता हूँ स्टूडियो में और इसकी परफॉर्मेंस मिली है मुझे बहुत बढ़िया। इसको ज़रूर कंसिडर करना अगर बैटरी ऑपरेटेड वैक्यूम क्लीनर लेने का सोच रहे हो तो। और इस साल का मेरा फेवरेट गैजेट डेढ़ सौ रुपये में आने वाला ये U S B Lighter. ना गैस डालने का झंझट, ना ही कोई और लिक्विड डालने का झंझट, जैसे वो जिप्पो लाइटर्स वगैरह में लिक्विड पड़ता है और बाकी लाइटर्स में पड़ती है गैस। इसे यू एस बी से चार्ज करो, अब मस्त यहाँ पे लाइटर जल जाता है और अगरबत्ती जल जाती है। सुबह सुबह ऑफिस के अंदर रोज़ काम आता है। बैटरी बैकअप की बात करूँ तो ऐसे मुझे पता नहीं, क्योंकि सुबह सिर्फ एक ही समय मैं इसको यूज़ करता हूँ, जब यहाँ पे मैं ऑफिस में आके अगरबत्ती जलाता हूँ। और तकरीबन शायद पंद्रह बीस दिन हो चुके हैं मैंने इसको रिचार्ज नहीं किया, रिचार्ज मतलब इसकी बैटरी को चार्ज नहीं किया है। बहुत बढ़िया गैजेट है। एक ये डेटा केबल ना बहुत बढ़िया है, डेटा केबल डेटा के ट्रांसफ़र को काफ़ी बढ़िया सी जो है ना ट्रांसफ़र कर देती है। है तो ये माइक्रो यू एस बी वाली, लेकिन ये डेटा केबल मुझे पसंद आई है और इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो U S B to micro U S B वाली अगर डेटा केबल लेने का सोच रहे हो ना, इसको एक बार देख लेना, कंसिडर कर लेना। डेटा स्पीड भी अच्छी खासी है, तो डेटा ट्रांसफ़र स्पीड वगैरह अच्छी हो जाती है और चार्जर में भी सही से काम कर लेती है ये। भैया वीडियो को लाइक करो या ना करो वो आपकी मर्जी है, लेकिन मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करना कि इस तरह का वीडियो कैसा लगा। हर साल ऐसा एक वीडियो जरूर बनाएंगे कि उस साल में हमें बेस्ट टेक प्रोडक्ट क्या लगा था। मैंने अभी कुछ स्मार्टफोन के ऊपर वीडियो बनाया, तो ऐसे वीडियोस को भी सपोर्ट कीजिए। अगले वीडियो में दिखाऊंगा कुछ और कमाल का gadget B R Tech Films पे।